दुनिया के इतिहास में शायद ही ऐसा पहले कभी हुआ होगा जब अपने ही देश में लाखों लोग शरणार्थी के तौर पर रह रहे, रहे हैं। कश्मीर से करीब चार लाख कश्मीरी पंडितों को अपना घर छोड़ना पड़ा था। हजारों कश्मीरी पंडितों को बेहद निर्मम तरीके से मौत के घाट उतारा गया था। पूरा देश असहाय होकर कश्मीरी पंडितों का विस्थापन देखता रहा। लेकिन आज की तारीख के अंदर हम इतनी इंटॉलरेंस की डिबेट को सुनते हैं, कहते हैं कि ये देश एक वर्ग के रहने लायक नहीं बचा है, वो डरे हुए हैं। लेकिन असल में तीस साल पहले कोई डरा था, किसी को डराया गया था और कोई बोला भी नहीं था। आज टेलीविजन चैनल्स पर, आज अखबारों पे, सोशल मीडिया पे बहुत कुछ कहा जाता है, लेकिन उस दौर पर सब चुप रह गए थे। उन्नीस जनवरी उन्नीस सौ नब्बे, ठीक तीस साल पहले ये सब कुछ हुआ था। मेरे साथ कुछ कश्मीरी पंडित यहाँ पर मौजूद हैं, उनके परिवार मौजूद हैं। मैं पहले आप लोगों से जानना चाहता हूं और उसके बाद मैं इस पैनल को इंट्रोड्यूस करूंगा। क्या कहना चाहते हैं आप? तीस साल हो गए आज।
कश्मीर और कश्मीरी पंडित।
मैं अपनी भाव, आपकी भावनाओं की कदर करता हूं, आप बोल भी नहीं पा रहे, आपकी खुद की आंखें नम है।
सर, ये हम ही समझ सकते हैं कि ये तीस साल हमने किन परिस्थितियों में गुजारे हैं। जब हमको घरों से निकाला गया, जो कपड़े लगे थे वही लगे थे। हद ये है कि मेरे घर के दो आदमी पाँच बटा छः दिसंबर उन्नीस सौ नब्बे को किडनैप किए गए और आज तक उनका कोई अता पता नहीं है। इससे ज़्यादा क्या परेशानी हो सकती है? जिस वक्त हम घर से निकल गए, हमारे बूढ़े माँ बाप थे, छोटे बच्चे थे और ख़ुद को भी पालना था। ये हम ही समझ सकते हैं। मैं ये मानता हूँ कि हम सर कश्मीर से जम्मू में, कुछ दिल्ली में आ गए, कुछ बाकी जगहों पर आ गए। मैं कह भी नहीं पा, पाता हूँ, लेकिन
नहीं, आप बोलिए।
ज, ये जब याद आता है तो ये वही जान जानती है जिस जिसके ऊपर ये बीतती है।
बिल्कुल, लेकिन मैं आपसे एक और सवाल पूछ रहा हूं। आजकल जब ये इंटॉलरेंस का पूरा शोर मचाया जाता है, डर का शोर मचाया जाता है, सीए का हल्ला काटा जाता है और कहा जाता है कि ये सरकार हमारी नहीं सुनती, क्या कहना चाहते हैं आप?
पहले तो यह समझ में ही नहीं आता है। पहले तो अगर हम कश्मीर की ही बात करें तो कश्मीर में आज़ादी आज़ादी किस बात की आज़ादी? आज़ाद तो हम हो गए हैं फोर्टी सेवन में, अब आज़ादी किस बात की? हैरानगी की यह बात है कि हम वहाँ किस तरह शीर शकर से रहते थे,
जी जी।
उस चीज़ का तो आजकल जो ये सी ए ये दूसरी बातें, इनमें जो सियासत चलाई चलाई गई है, ये तो समझ ही नहीं आता है।
मैडम ए, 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 एक सेकेंड सर, आपकी आप आपकी आंखें भी नम है, क्या कहना चाहती है? बैठ कर ही चाहे बोले।
नहीं नहीं जी जाना है कश्मीर।
बैठिए बैठिए सर। जाना है कश्मीर,
हाँ कश्मीर।
तमन्ना है हमारी।
ये ए, एक जी तमन्ना है। आ, ऐसा नहीं है कि सिर्फ कश्मीर में बैठे हुए लोगों की आंखें नम है, ये मैडम भी हैं, ये भी कुछ कहना चाहती हैं, खड़े होकर बोलिए आप।
मैं ये कहना चाहूँगी कि मुझे याद है कि मैं नाइन्टीज़ में स्कूल में पढ़ाती थी, तब मेरे साथ स्टाफ था कश्मीर का, दो तीन टीचर्स आई थी। जब हम लोग उनसे बैठ के बात करते थे तब वो ये कहती थी कि हम कुछ नहीं, जो हमारा पहना हुआ है वही आए हैं, हमारे जेब में ना पैसा है ना हमारे पास खाने के लिए कुछ है।
जी जी मैं जानना चाहता हूं कि आप में से और भी कोई कुछ कहना चाहेगा जो उस समय का अनुभव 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 जिसने करा हुआ है। सर, क्या उस टाइम पर, क्योंकि वहां पर एक बड़ी तादाद में आ, इस्लाम को मानने वाले लोग थे, कुछ एक्सट्रीम इस्लाम को मानने वाले भी लोग थे, उन्होंने रोका नहीं या उन्होंने किया?
नहीं, कहीं भी नहीं की, कोशिश कभी नहीं की, लेकिन हम भागे। जिस वक्त मैं भागा और लाल चौक में हमारी आर्मी खड़ी थी, मैंने एक शायर, वो हकीकत का एक गाना था, कर चले हम फिदा जान तन साथियों, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों, और मैं निकला वहाँ पर।
जी।
और दूसरी बात, एक गांव से बस आ रही थी, उसमें एक कश्मीरी पंडित था, वो सीआईबी में काम कर रहा था, लेकिन उसकी दोस्ती अपने गांव में अपने मुसलमान भाइयों के, वो उसके बगैर बात नहीं करते थे।
जी,
ओपन दस बजे वो ड्यूटी पर निकला, बस में, सिटी बस में था, और वहाँ पर उन्होंने क्या किया, मुसलमानों को नीचे उतार कर उसको वहाँ पर गोली लगाई। वो भी वहाँ पर, वो मैं आम मुसलमान नहीं था, वो भी उसमें आतंकवादी बैठे थे जिन्होंने उसकी हत्या की। और ये पहले से ही, मैं आप ओपन, यहाँ शाहनवाज साहब बैठे हैं, हमारे माननीय मंत्री जी हैं, मैं इनको भी ये बोलना चाहता हूँ, जो भी वहाँ रिजीम में आ गई, उन्होंने हमको पहले से ही ख़त्म कर दिया और लैंड टू टिलर्स किया। आज के डेट तक हमको उसका मुआवजा नहीं मिला।
जी।
और वो हमेशा कोशिश करते थे, चाहे वो कांग्रेस थी, चाहे वो नेशनल कॉन्फ्रेंस थी, चाहे वो पीडीपी थी, उन्होंने कभी भी कश्मीरी पंडित को आ, वो सहानुभूति कभी नहीं दी, कुछ वो ऐसे थपथपी नहीं दी कि भाई हम आपके साथ हैं।
जी।